हेलो माय लवली पीपल तो कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और मज़े में होंगे। तो आज मैं आप सब लोगों के लिए एक बहुत इंटरेस्टिंग सी रेसिपी लेके आई हूँ। ये कबाब की रेसिपी है। आप लोगों ने कबाब तो बहुत खाए होंगे, लेकिन dahi kebab की बात ही अलग है। तो चलिए आज मैं आप लोगों को बताती हूँ dahi kebab में किन किन चीज़ों की ज़रूरत है और ये कैसे बनता है। तो चलिए जान लेते हैं इस, इसमें हमको किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ने वाली है। तो यहाँ पे मैंने एक कप दही ले लिया है। दही को मैंने पूरे रात एक मसलिन क्लॉथ में डाल के और पूरा पानी स्टेन कर लिया है। ये दही बिल्कुल पनीर जैसा हो गया है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैंने कुछ और चीज़ें ले ली हैं, जैसे कि यहाँ पे मैंने कुछ मसाले ले लिए हैं, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, पिंच ऑफ मैंने Maggie masala पाउडर ले लिया और मैंने यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक भी ले लिया। यहाँ पे मैंने ग्रेटेड हाफ कप यहाँ पे मैंने Carrot ले लिया है। यहाँ पे मैंने थोड़े से कॉर्न भी, Boiled corn ले लिया है। इसमें मैंने अदरक, लहसुन और पुदीने का पत्ता और थोड़ा सा अनियन और ग्रीन चिली ले लिया है। यहाँ पे मैंने राइस फ्लोर ले लिया है ताकि अपने कबाब को एक क्रिस्पीनेस मिल सके। और यहाँ पे मैंने पाउडर शुगर ले लिया है ताकि हम लोग इस दही के खट्टापन को बैलेंस कर पाएँ। तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है आपको कबाब बनाने के लिए। तो हम लोग को करना क्या है, आप लोग को मैं बताती हूँ। ये मैंने जो दही लिया है, इस दही में हम लोग इन सब चीज़ों को डाल देते हैं। जैसे ये मैंने गाजर डाल दिया है। यहाँ पे ये जो मैंने मसाले लिए हैं वो सब यहाँ पे मैं डाल देती हूँ। यहाँ पे मैंने जो अनियन वगैरह काट के रखा है वो भी मैं इसमें डाल देती हूँ, देख सकते हैं आप लोग। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा मैं अलग टच दे रही हूँ तो मैं इसमें कॉर्न भी डाल रही हूँ। अच्छा लगेगा अगर आप कॉर्न पसंद करते हैं तो डालें, अदरवाइज़ कोई बात नहीं। यहाँ पे आ, मैं राइस फ्लोर डाल रही हूँ थोड़ा सा क्रिस्पीनेस के लिए, मीन्स एक टेबल स्पून यहाँ पे मैं राइस फ्लोर डालूँगी, एक टेबल स्पून और उससे थोड़ा सा ज़्यादा। और यहाँ पे मैं ये जो मैंने सत्तू लिया है, ये रोस्टेड चना है, चना है, उसको हम लोग सत्तू बोलते हैं, तो ये सत्तू लूँगी मैं एक फुल टेबल स्पून और ये आधा। और यहाँ पे ये मैंने जो पाउडर शुगर करके रखा है वो भी मैं इसमें एक, एक टेबल स्पून फुल डाल देती हूँ। और फिर इस मिक्सचर को मैं अच्छे तरीके से मिला के एक डो रेडी कर लूँगी। डो रेडी करने के बाद हम लोगों को इसको कबाब की शेप में इसको तब्दील करना है। आप लोगों को बहुत मज़ा आने वाला है ये रेसिपी, आप लोग प्लीज़ ट्राई करें अपने घर पे। आप लोग देख सकते हैं हमारा डो रेडी है कबाब्स बनाने के लिए। देखिए ऐसा डो बन चुका है हमारा। तो इसको, और मैंने यहाँ पे Bread crumbs ले लिए हैं। तो आपको करना क्या है, छोटा सा बॉल लेना है, छोटा सा इस तरीके से इसको ऐसे गोल गोल करना है। गोल आप चाहें तो किसी भी शेप में इसको बना सकते हैं। और इसको इस तरीके से दबाना है और ये Bread crumbs में इसको कोट कर देना है।
इस तरीके से। मैं आप लोगों को और बना के दिखाती हूँ। इस तरीके से बॉल लें, इसको एक ऐसे गोल करें, इसको हल्का सा प्रेस करें, एक शेप दें। दही थोड़ा डेलिकेट होता है तो आपको थोड़ा केयरफुली काम करना पड़ेगा और इसको ब्रेड क्रम में कोट कर दें इस तरीके से। और इसी तरीके से आप आ, सारे कबाब्स बना के रख सकते हैं। आप इसको बना के फ्रिज में भी रख सकते हैं और आपके गेस्ट आए तब आप इसको फ्राई कर सकते हैं। आप इसको डीप फ्राई भी कर सकते हैं, आप इसको ऑयल में भी फ्राई कर सकते हैं। आप जैसे चाहें वैसे कर सकते हैं, डिपेंड ऑन यू आप कैसा खाना चाहते हैं। बट आज मैं इसको डीप फ्राई करके आप लोगों को दिखाती हूँ। अवन में आप इसको विदाउट ऑयल भी बेक कर सकते हैं। ये बहुत यम्मी लगने वाला है आप लोगों को। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मैंने सारे कबाब्स बना के रख लिए हैं अच्छे तरीके से, देखिए। और यहाँ पे मैंने ऑयल ले लिया है। ऑयल हमारा गर्म हो गया है। ये ज़्यादा गर्म है ना ज़्यादा ठंडा है, ये मीडियम हीट पे है। और मैं आप लोगों को दिखाती हूँ, इसको जेंटली मैं आप कबाब को इस तेल में आराम से डालूँगी। आप लोग भी आराम आराम से डालें क्योंकि हाथ जलने का डर रहता है। बी केयरफुल। और इसको हम लोग फ्राई होने देते हैं। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं हमारा कबाब कितने अच्छे तरीके से एकदम गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसको हम लोग निकाल लेते हैं और दूसरा बैच डाल देते हैं। ये एकदम अच्छी तरीके से ब्राउन हो चुका है। तो यहाँ पे मैंने टिश्यू पेपर ले लिया है और मैं इसको जेंटली अब निकाल लूँगी तेल से। बी केयरफुल, अच्छी तरीके से निकालें, अपना हाथ ना जलाएं। थोड़ा सा ऑयल प्रेस करें फिर निकालें। तो देखिए यहाँ पे मैंने तीन कबाब्स बना लिए हैं और मैं अपना सेकंड बैच अब ऑयल में डाल रही हूँ। आराम से डालें। और इसको भी गोल्डन ब्राउन होने देते हैं। और मैं आप लोगों को फिर प्रेजेंट करके दिखाती हूँ ये कबाब हमारे कैसे लगने वाले हैं। So guys here is our final presentation of our dahi kebab. एकदम ये अब रेडी है खाने के लिए। मैंने इसको यहाँ पे केचप और रिंग अनियंस के साथ सर्व किया है। होप आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको ये रेसिपी मेरी थोड़ी सी भी पसंद आई है तो please like share and subscribe. और प्लीज़ ये रेसिपी बहुत ईजी है, आप लोग अपने घर में अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ एंजॉय करें और बनाएं। और मुझे बताएं कि आप लोगों को मुझसे और कौन-कौन सी रेसिपी जाननी है। So bye bye, take care.